रियालिटी शो बिग बॉस साविंटीन के घर में अंकिता लोखंडे और उनके पती विक्की जैन के बीच का रश्ता काफी नाजुक मोड पर पहुच गया है शो में दोनों एक दूसरे से लड़ते ही दिखे कभी अंकिता भजेसिब हो जाती तो कभी विक्की उन पर हावी हो जाते बिते अपिसोड में अंकिता ने पते विक्की संग चीज़ों को सुधारने की कोशिश भी की लेकिन विक्की ने अपनी तरब से कोई जहमत नहीं उठाई उल्टा उन्होंने अंकिता को इग्नोर कर दिया एपिसोड में दिखाया गया कि लगातार हो रही लडाईयों को ठीक करने के लिए अंकिता अपने पती विक्की जैन के लिए तयार होती है उन्होंने विक्की को गालो पर किस किया लेकिन जैसे ही उन्होंने विक्की को लिप पर किस करने की कूशुश की विक्की उन्हें तुरंद रोग दिये विक्के ने कहा कि वो comfortable नहीं है उन्होंने कहा प्लीद समझ लेना बात को बार बार अच्छा नहीं लगता मुझे गुसा भी मत हो समझ भी ले और बस स्माइल कर दे प्लीज बिट्टू इस पर अंकिता कहती है कि मैं अपने पती की पपी नालू तो किस के लो विक्के तू तो नहीं लेता मुझे तो लेने दे विक्के जैन कहते हैं कि पती से सर्फ एक इमोशन नहीं होता उससे दिन भर कोई बात ना करो चब्बिस मू बनाओ और फिर एक पपी ले लो अंकिता ने कहा कम से कम मैं कोशिश तो करती हूँ विक्के ने आखिर में कहा कि होटो पर किस लेना मुझे टीवी पर अच्छा नहीं लगता इस पर अंकिता बताती है कि वह उनके होटो पर नहीं बलके उनके गालों पर किस करने वाली थी अंकेता ने विक्के के साथ चीजों को सुल जाने की कोशिश की और उन्हें बताया कि फामिल विक्के बाद से वह समस्याओं का सामना कर रही थी और वह उदास महसूस कर रही थी कर दो, क्या बाद से बाद सामनाüs कर रही थी और चीजों का से विक्के बार